नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनुश्री मिश्रा है और Adarsh IAS Academy में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपके लिए भारतीय संविधान के जो अनुच्छेद हैं, बहुत सारे बच्चों को इससे दिक्कत होती है याद करने में, क्योंकि इनकी संख्या जो है वो तीन सौ चौरानवे कुल अनुच्छेद हैं आपके इस पेपर में, पूछे भी जाते हैं कुछ। तो हम लोग डेली टू डेली एक भाग को तैयार करेंगे। कहने का मतलब ये है कि आपके पहले भाग में जो आपका आता है उसमें केवल एक से लेके चार पाँच तक अनुच्छेद हैं, तो इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे एक ट्रिक के साथ। तो बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये वीडियो आपका अल्टरनेट नहीं चलेगा, लेकिन हाँ दो दिन पहले ये वीडियो पड़ेगा और उसके बाद फिर मैं जो वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ा रही हूँ उसका वीडियो, ठीक है। तो आई होप कि आप लोग तैयार होंगे। तो भारतीय अनुच्छेद जो है उसके पहले अनुच्छेद में लिखा है संघ का नाम और राज्य क्षेत्र। इसका मतलब क्या है, जो आपका इंडिया है उसके बारे में बात की गई है कि जो आपका संघ का नाम है वो होगा और क्या है राज्य क्षेत्र। तो हम ऐसे याद रख सकते हैं कि संघ का नाम मतलब कि सबसे पहले अनुच्छेद में भारत के बारे में बताया गया और हम किस राज्य क्षेत्र में आते हैं उसके बारे में कहा गया है, ठीक है। तो पहला ये याद हो गया कि सबसे पहले हम लोग किसी देश में घुसे जिसका क्या नाम है भारत, उसके बाद हम लोग राज्य में, जिस राज्य में हम लोग रह रहे हैं उसका नाम। अब उसके बाद अनुच्छेद दूसरे में बोला गया गया है नए राज्यों का प्रवेश एवं स्थापना। क्या हुआ कि मेरा मन हुआ कि हम लोग नए राज्यों में प्रवेश करें और उसकी स्थापना मतलब उसको देखें। तो क्या है सेकंड नंबर पे क्या है, नए राज्यों का प्रवेश हो गया, हम लोग नए राज्यों में गए और वहाँ देखा कि वहाँ की स्थापना के बारे में क्या है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। मान लिया कि आप इंडिया आए तो इसका नाम क्या हो गया पहले पे इंडिया, और फिर क्या है आप किसी क्षेत्र में बस गए। दूसरे अनुच्छेद में क्या होता है कि आपने नए राज्य क्षेत्रों में प्रवेश किया और देखा कि वहाँ की स्थापना कैसी है। तो आई होप कि आपको इतना समझ में आ गया होगा। तो ये पहला और दूसरा अनुच्छेद है, काफ़ी सरल होता है, ठीक है। अब क्या लिखा है अनुच्छेद तीसरे के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें क्या लिखा है, तीसरा लिखा है राज्य का निर्माण एवं सीमा एवं नामों का परिवर्तन। अब आप क्या है किसी भी जब नए जगह पे आप जाते हैं तो क्या देखते हैं, वहाँ वहाँ लोगों से पूछते हैं कि ये इसकी सीमा क्या है, या हम ये पूछते हैं कि इसके इसका पहले क्या नाम था, इसका अब क्या नाम है। तो क्या है हम लोगों ने देखा जब हम लोग नए राज्य के अंदर गए तो हम लोगों ने क्या देखा, राज्य का निर्माण देखा और फिर क्या देखा, सीमाएँ देखी और क्या देखा, वहाँ पर पूछा कि यहाँ पर कितने नामों का परिवर्तन हो चुका है। इन सब चीज़ों के बारे में हम लोगों ने जाना कि इसकी सीमा कहाँ पर तक है और इसका नाम पहले क्या था। तो ये तीसरे में हो गया। तो पहले में क्या था आपका कि राज्य का नाम पहले क्या था, देश का नाम, किस देश में थे हम लोग, और फिर राज्य क्षेत्र कहाँ पर बस गया के। फिर दूसरे में क्या था आपका कि आप लोगों गए नए राज्य और वहाँ पर क्या हुआ, आपने उसको देखा और उसमें प्रवेश किया। तीसरे में क्या है, आपने राज्य का निर्माण किया तथा उसकी सीमा के निर्माण के बारे में पूछा या परिवर्तन के बारे में क्या है देखा। देखिए ये अनुच्छेद याद करने की एक ट्रिक है, लेकिन क्या है ये अनुच्छेद जो आपके बनाए गए हैं वो सब आपको पता ही होंगे। फिर चौथे अनुच्छेद में क्या है, पहली अनुसूची एवं चौथी अनुसूची के संशोधन अथवा दो और तीन के अधीन बनाई गई हैं। इसका मतलब ये बोला गया है आपसे कि आपकी जो ये तीसरी अनुसूची है और क्या है चौथी। कहने का मतलब ये है कि आपका अगर कोई भी क्षेत्र, कोई भी राज्य एवं राज्य का निर्माण एवं इसकी सीमाएँ जो हैं आपका, एक आर्टिकल आता है आपका 368, इसके अंतर्गत नहीं नापी जाएँगी, ऐसा इसमें बोला गया है। तो आपको क्या याद रखना है कि आपकी जो पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची है इसके संशोधन को, ठीक है, तथा दूसरी व तीसरी के अधीन नहीं किया जाएगा। कहने का मतलब ये है अगर कोई भी संशोधन आपका दूसरी और तीसरी अनुसूची में होता है तो उसको चौथे के अधीन नहीं माना जाएगा। तो इतनी बात समझ में आ गई। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और ये वीडियो पाँच मिनट का भी नहीं है तो आपको याद करने में भी बहुत ज़्यादा होगी। इसी तरह आप इस चीज़ को शेयर करिए जितना ज़्यादा हो सके। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक भी करिए और मुझे अनअकैडमी पे अनुश्री करके आप मुझे सर्च कर सकते हैं, वहाँ पे फॉलो भी कर सकते हैं। तो thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कल भी आपका ये वीडियो आएगा जिसमें मैंने, मैं पाँच से लेके ग्यारह तक अनुच्छेदों के बारे में बताऊंगी, क्योंकि वहाँ पर क्या है नागरिकता के बारे में बताया जा रहा है। इस वीडियो में अभी स्टार्टिंग है इसलिए एक मिस्टेक रह गई है कि इसमें मैं आपको भाग के बारे में भी बताऊँ, ठीक है। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.